आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग पर आधारित एक दिलचस्प उदाहरण देखा था। आज हम त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग पर आधारित अन्य दिलचस्प उदाहरण देखेंगे। एक पेड़ की शाखा पर बैठा पक्षी ज़मीन पर एक चूहे को देख रहा होता है। उस समय अवनमन कोण 30 डिग्री होता है, परंतु जब चूहा 20 मीटर पेड़ की ओर चलता है तो कोण 45 डिग्री हो जाता है। तो क्या आप ज़मीन से वह ऊंचाई ज्ञात कर सकते हैं जहाँ पक्षी बैठा है? आइए दी गई जानकारी के अनुसार आकृति का निर्माण करते हैं। मान लेते हैं कि mn ज़मीन से पक्षी की ऊंचाई है, जिसे h से दर्शाते हैं, तथा पहली स्थिति में जहाँ पर चूहा बैठा है, उसे बिंदु P से दर्शाते हैं। उस स्थिति में शाखा पर बैठे पक्षी की दृष्टि रेखा व क्षैतिज रेखा से बना अवनमन कोण 30 डिग्री होता है। आकृति को देखने पर हम पाते हैं कि PM समांतर रेखाओं LM और PN की एक तिर्यक रेखा है। अतः इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि कोण LMP और कोण MPN एकांतर कोण है, इसलिए वे बराबर होंगे। तथा दूसरी स्थिति में जब चूहा पेड़ की ओर 20 मीटर दूरी तय करता है तो अवनमन कोण 45 डिग्री हो जाता है। मान लेते हैं कि बिंदु O से N की दूरी x मीटर है, जहाँ दृष्टि रेखा व क्षैतिज रेखा के साथ बना अवनमन कोण 45 डिग्री का होता है। अतः उपर्युक्त दोनों स्थितियों से निम्न आकृति प्राप्त होती हैं। चूँकि हमें तो ज़मीन से पक्षी की ऊंचाई ज्ञात करनी है तो चलिए त्रिभुज MNP पर चर्चा करते हैं। त्रिभुज MNP से देख सकते हैं कि भुजा MN का माप h तथा भुजा NP का माप 20 जमा x होगा। अतः समकोण त्रिभुज MNP से प्राप्त हुई जानकारी व त्रिकोणमितीय अनुपातों की सहायता से tan 30 डिग्री का मान mn बटा np प्राप्त होता है। Tan 30 डिग्री में भुजा mn व np का मान रख हल करने पर h का मान 20 जमा x बटा वर्गमूल तीन प्राप्त होता है, जो कि पूर्ण हल नहीं है, क्योंकि यहाँ x का मान अज्ञात है, जिसे समीकरण एक से दर्शाते हैं। आइए अब बात करते हैं त्रिभुज MNO की। तो त्रिकोणमितीय अनुपात की सहायता से हम देख सकते हैं कि tan 45 डिग्री का मान mn बटा no होगा, जहाँ चित्र की सहायता से समीकरण को हल करने पर h बराबर x प्राप्त होता है, जिसे समीकरण दो से दिखाते हैं।
समीकरण एक व दो की तुलना कर हल करें तो h का मान 20 बटा वर्गमूल तीन घटा एक प्राप्त होता है, जिसका परिमेयकरण करने पर h का मान सत्ताईस दशमलव तीन दो मिलता है। अतः हम कह सकते हैं कि ज़मीन से पक्षी की ऊंचाई सत्ताईस दशमलव तीन दो मीटर है। आज हमने इस वीडियो में त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग पर आधारित एक दिलचस्प उदाहरण देखा। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते समय साधारणतः क्या गलतियाँ हो सकती हैं।